हेलो, स्वागत है आपका AK classes jaipur channel पर। मेरा नाम है अजय कुमार। आज की क्लास में हम POLITY का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक कवर करेंगे, लोकसभा। इससे संबंधित TOP 40 questions कवर करेंगे जो आपकी आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है? आंसर हो जाएगा लोकसभा जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन होता है और इसे संसद का निम्न सदन भी कहते हैं और इसका, इसको अनु आर्टिकल 81 में परिभाषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितने निर्धारित की गई थी? आंसर हो जाएगा 500। मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या 500 निर्धारित की गई थी। वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में 543 सदस्य हैं लोकसभा में। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? आंसर हो जाएगा 550। लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या 550 हो सकती है। वर्तमान में लोकसभा में 543 सदस्य हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, किस संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों के प्रतिनिधित्व को समाप्त किया गया? आंसर हो जाएगा 104वां संविधान संशोधन 2020 के द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों के प्रतिनिधित्व को समाप्त किया गया था। पहले लोकसभा में 545 सदस्य हुआ करते थे, तब एक सौ चारवां संविधान संशोधन के द्वारा दो आंग्ल भारतीय समुदायों के प्रतिनिधित्व को समाप्त करने पर अब इसमें 543 सदस्य हैं। वर्तमान में लोकसभा में 543 सदस्य हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? आंसर हो जाएगा जनसंख्या के आधार पर लोकसभा में राज्यों को सीटें आवंटित होती हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थान का आवंटन किस जनगणना पर आधारित है? आंसर हो जाएगा वर्ष 1971 की जनगणना पर आधारित है। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थान का आवंटन वर्ष 1971 की जनगणना पर आधारित है।
अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, किस संविधान संशोधन के माध्यम से लोकसभा और विधानसभा के सीटों की संख्या वर्ष 2026 तक के लिए यथावत रखने का प्रावधान किया गया है? आंसर हो जाएगा चौरासीवें संविधान संशोधन वर्ष 2001 में हुआ था, उसके माध्यम से लोकसभा और विधानसभा के सीटों की संख्या वर्ष 2026 तक के लिए यथावत रखने का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई है? आंसर हो जाएगा 131 सीटें। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में 131 सीटें सुरक्षित की गई हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव हुआ था। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्य से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? आंसर हो जाएगा सातवां और इकतीसवां संविधान संशोधन राज्यों में चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? आंसर हो जाएगा 25 वर्ष। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य लोकसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधि भेजता है। उत्तर प्रदेश से 80 प्रतिनिधि चुने जाते हैं लोकसभा के लिए और दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र राज्य से लोकसभा में 48 प्रतिनिधि चुने जाते हैं। कितने? 48। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं? आंसर हो जाएगा राजस्थान और आंध्र प्रदेश में लोकसभा की समान सीटें प्राप्त हैं। राजस्थान और आंध्र प्रदेश में 25-25 सीटें प्राप्त हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, बिहार में लोकसभा के सीटों की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा 40 सीट हैं बिहार से लोकसभा की सीटें। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं?
आंसर हो जाएगा दिल्ली से। लोकसभा में दिल्ली संघ शासित क्षेत्र से सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं। कितने आते हैं? सात प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं दिल्ली से। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितना होता है? आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष। लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकते हैं? आंसर हो जाएगा एक वर्ष के लिए। आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में कोरम या गणपूर्ति पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? आंसर हो जाएगा एक बटा दस। लोकसभा में कोरम या गणपूर्ति पूरा करने के लिए कुल सदस्यों का एक बटे दस सदस्यों की जरूरत होती है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? आंसर हो जाएगा जब राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो तब लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक प्रत्येक एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने दिनों तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त हो जाती है? आंसर हो जाएगा दो माह। लोकसभा का यदि कोई भी सदस्य दो महीने तक लगातार अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, संसद सदस्यों का प्रति माह वेतन के रूप में कितने रुपए प्राप्त होता है? आंसर हो जाएगा पचास हजार रुपये। संसद सदस्यों से को प्रति माह वेतन के रूप में पचास हजार रुपये प्राप्त होते हैं और इनके वेतन में पचास हजार रुपये और भत्ते के रूप में अलग से इनको घर फ्री, रहना फ्री, इनको लाइट फ्री और इनके लिए टेलीफोन भत्ता का निर्माण होता है और इन्हें रिटायरमेंट होने पर इनको पेंशन भी दी जाती है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा सदस्य अपना त्यागपत्र किसको देते हैं? आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष को। लोकसभा सदस्य अपना त्यागपत्र लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, किस वर्ष से भूतपूर्व सांसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई थी?
आंसर हो जाएगा 1976 से संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? आंसर हो जाएगा वर्ष में दो बार लोकसभा के लिए कम से कम सत्र बुलाए जाते हैं, कम से कम दो सत्र बुलाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा सदस्यों के निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों पर निर्णय कौन करता है? आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा सदस्यों के निर्योग्यता से संबंधित प्रश्न लोकसभा अध्यक्ष करता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? आंसर हो जाएगा लोकसभा के सदस्यों के द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को चुना जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष या प्रोटेम स्पीकर को कौन नियुक्त करता है? आंसर हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति के द्वारा अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष या प्रोटेम स्पीकर को चुना जाता है या नियुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा का विघटन किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा का नेता कौन होता है? आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता होता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, किसी विशेष दिन लोकसभा में अधिकतम कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? आंसर हो जाएगा 20 प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? आंसर हो जाएगा लद्दाख। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र लद्दाख है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भारत का सबसे कम मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? आंसर हो जाएगा लक्षद्वीप भारत का सबसे कम मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? आंसर हो जाएगा अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा सदन में लाया जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित करता है? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित करता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंध किया गया है?
आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 330 में। आर्टिकल 330 में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण किया गया है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं? आंसर हो जाएगा सैंतालीस। अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में सैंतालीस सीटें आरक्षित की गई हैं और अनुसूचित जाति के लिए चौरासी सीटें लोकसभा में आरक्षित की गई हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, किस लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे अधिक थी? आंसर हो जाएगा सत्रहवीं लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे अधिक थी। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, शून्यकाल क्या है? आंसर हो जाएगा जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है तब उसे शून्यकाल कहते हैं। शून्यकाल बारह बजे के बाद बारह से एक बजे के बीच का होता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? आंसर हो जाएगा 2030 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण को 2030 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। ओके साथियों, यहाँ पर आपकी क्लास समाप्त होती है। क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं। Thank you video पूरा देखने के लिए।